डूडा विभाग में सरेआम लोगों से रिश्वत ली जा रही है। संविदा कर्मियों की भर्ती के लिए आवेदकों से वेरिफिकेशन के नाम पर अवैध वसूली की जा रही है। आपको बता दें कि आवेदकों से 150 रुपए लिए जा रहे हैं और रसीद सिर्फ 100 रुपए की दी जा रही है। वहीं जब इस बारे में मौके पर मौजूद कर्मचारी से जानकारी ली गई तो सुनिए उसने क्या कहा।
आपको
हाँ उसका कोई है आपके पास ये रसीद दे रहे हो क्यों दे रहे हो आप? सौ की रसीद दे रहे हो लोग वहाँ से डेढ़ डेढ़ सौ रुपये ले रहे हो।
मोदी सरकार भ्रष्टाचार खत्म करने की बात कर रही है और तुम पचास रुपए वेरिफिकेशन के नाम पे ले रहे हो।
हैं? किस किस एवज में पचास रुपये एक्स्ट्रा लिए जा रहे हैं केवल?
क्यों?
हमारे अधिकारी हैं वो आपको बता देंगे ठीक है?
कौन अधिकारी है आपके नाम बताएं मुझे कौन अधिकारी है?
वो वो वो
ऊपर बैठे हैं मनोज
क्या नाम है उनका?
कह रहे हैं आपसे पचास रुपये एक्स्ट्रा
सर मनोज सर।
उन्होंने कहा पचास रुपये एक्स्ट्रा के लिए तो फिर
नहीं किसी ने नहीं बोला।
फिर तुमने कैसे लिए?
उनका नाम क्यों ले रहे हो तुम?
वो बताए जाएंगे ना किस किस के काम के लिए ले रहे हैं वो।
अरे यार तो आप ले रहे हैं वो नहीं ले रहे आपको पता होगा किस किस के लिए ले रहे हैं।
किसने कहा है आप?
हाँ तो अधिकारी जो भी आपको जवाब देंगे वो अधिकारी देंगे।
पैसे तो आप ले रहे हो ना।
मुझको जो काम दिया गया वो मैं आपको बता रहा हूँ ठीक है ना?
आपको क्या गया एक्स्ट्रा पैसे लीजिए आप जो भी यहाँ पे आ रहे हैं आपके पास।
एक्स्ट्रा नहीं जो भी है वो उसी में ठीक है?
क्या कितने की कितने की स्लिप दे रहे हो आप?
वो बताएंगे आप। आप बैठ लीजिए अधिकारी आ जाएंगे वो बता देंगे।
आप स्लिप कितने की दे रहे हैं मुझे?
मैं आपको कोई जवाब नहीं दे सकता।
कितनी स्लिप?
तो आपने देखा, जब पैसे ले रहे कर्मचारी से बात की गई तो उसने कहा कि अधिकारी ने पैसे लेने के लिए बोला है। दूसरी ओर जब इस अवैध वसूली के बारे में संबंधित अधिकारी से बात करने की कोशिश की गई तो उन्होंने कैमरे के सामने कुछ भी बोलने से इनकार कर दिया। मथुरा से मदन सारस्वत, Punjab Kesari Tv.